राजसमंद से है, जहाँ विधानसभा अध्यक्ष सीपी जोशी ने VC के जरिए नाथद्वारा के पत्रकारों के साथ संवाद किया। इस दौरान सीपी जोशी ने कहा कि कोरोना से डरने और घबराने की नहीं, बल्कि इससे मुकाबला करने की आवश्यकता है। ये मुकाबला जनता को जागरूक करके किया जा सकता है। इस कार्य की जिम्मेदारी पत्रकारों की भी बनती है। सीपी जोशी ने कहा कि मीडिया लोगों को कोरोना रोकथाम के प्रति जागरूक करे और सरकार की ओर से चलाई जा रही योजनाओं की जानकारी भी दे। प्रवासी श्रमिकों, किसान, संगठित क्षेत्रों के कामगारों की आवाज को केंद्र सरकार तक पहुंचाने के लिए congress विशेष अभियान चलाने वाली है। अखिल भारतीय congress कमेटी के निर्देश अनुसार पीसीसी की ओर से 28 मई को सुबह 11 बजे से दोपहर 2 बजे तक ऑनलाइन अभियान चलाया जाएगा। इस संबंध में अखिल भारतीय congress कमेटी के महासचिव केसी वेणुगोपाल ने congress नेताओं के साथ में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से चर्चा की। डिप्टी सीएम सचिन पायलट ने बताया कि congress पार्टी के अध्यक्ष सोनिया गांधी और राहुल गांधी की ओर से समय समय पर केंद्र सरकार को कई सुझाव दिए गए, जिन्हें केंद्र सरकार ने सिरे से नकार दिया। इन वर्गों की आवाज को सरकार तक पहुंचाने के उद्देश्य से यह अभियान चलाया जाएगा।